Let's begin, शुरू करते हैं एक न्यू वीडियो। तो इसी वीडियो में हम लोग चर्चा करने वाले हैं आज का बाजार का क्या हाल चाल था। आज फ्राइडे मार्केट था, तो फ्राइडे के अंदर मॉर्निंग आवर पे, मॉर्निंग आवर पे थोड़ा सा रिस्पांस अच्छा था निफ्टी के अंदर, लेकिन bank nifty तो माइनस पे था, लेकिन थोड़ा सा करेक्शन लास्ट पे आया। और आ, इसके बारे में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Sensex, Nifty, bank Nifty, mid cap, small cap, और उसके साथ साथ आज का Nifty50 के अंदर top ganer क्या था, टॉप लूजर क्या था, कम्युनिटी मार्केट का क्या अभी तक कांस्टेंट मतलब क्या रिजल्ट है। अच्छा, उसके साथ साथ हम लोग देखेंगे कुछ इंपॉर्टेंट स्टॉक जो स्विंग ट्रेडिंग हो सकते हैं, मतलब कुछ कुछ दिन के लिए हम लोग होल्ड कर सकते हैं फॉर स्विंग ट्रेडिंग के लिए। तो आ, उन्होंने बताया टारगेट और अभी का प्राइस कितना चल रहा है, तो वो एनालिस्ट द्वारा प्रोवाइड किया गया। मेरे आ, मैं prediction यहाँ पे नहीं कर रहा हूँ, जो मेरा जो prediction है कुछ दो स्टॉक था ऑलरेडी मैंने होल्ड करके रखा हूँ, जैसे कि एस बी आई मैंने उस दिन बताया था, okay, State Bank of India, उसके साथ साथ आ, और एक स्टॉक है बैंक ऑफ बड़ौदा, राइट। तो ये स्टॉक थोड़ा सा माइनस पे चला गया था, आज थोड़ा करेक्शन हुआ, वन परसेंट थोड़ा पॉजिटिव हुआ। और बैंक जो एस बी आई जो है ना, एस बी आई बैंक आज थोड़ा अच्छा खासा पॉजिटिव में परफॉर्मेंस का लास्ट बार थोड़ा सा करेक्शन हुआ, मतलब लास्ट मोमेंट में थोड़ा सा करेक्शन आया, कुछ प्रॉब्लम नहीं है। Let's see, देखते हैं, शुरू करते हैं वन बाई वन आप लोग को बताएंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ बताऊंगा, लेकिन ये जो वीडियो मैंने बनाता हूँ एवरी डे, और कुछ कुछ दिन तो मैं थोड़ा अपलोड भी कर नहीं पाता हूँ, तो टाइम थोड़ा सा नहीं मिलता है, लेकिन जो भी टाइम मिल जाता है मैं यहाँ पे आता हूँ और अपलोड कर देता हूँ, जाकि आप लोग को थोड़ा सा मदद हो जाएगा, हेल्प हो जाए, क्योंकि मैं स्पेशली स्विंग ट्रेडिंग के लिए यहाँ पे वीडियो बनाता हूँ जाकि आप लोग सीख सके। अगर किसी का रिकमेंडेशन नहीं लेने का, आपके अंदर दम होना चाहिए, आपके अंदर पोटेंशियल होना चाहिए। जे मैं जो स्टॉक ले रहा हूँ, अगर मार्केट के अंदर क्रैश होता है, अगर गिरावट आता है, तो उसी टाइम हम लोग क्या करेंगे, क्या डिसीजन लेंगे। अगर कोई बता दिया ये स्टॉक ले लो, लेने के बाद अगर मार्केट के अंदर कुछ हुआ, news आया, तो आप एग्जिट करेंगे कि दोबारा एवरेज करेंगे, तो अभी तो उन लोग को ढूंढ नहीं पाएंगे ना। तो इसीलिए सीखना बहुत ज़रूरी होता है। अच्छा, जो लोग के अंदर सीखने का इंटरेस्ट नहीं है तो आप किसी का तो बोल रहे वो आप उसी सुन के लेना पड़ेगा, नहीं तो आप म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना चाहिए। कोई अच्छा म्यूचुअल फंड के अगर इन्वेस्ट कर देते हैं तो अच्छा खासा प्रॉफिट मिलता है, लेकिन उतना प्रॉफिट नहीं कमा सकते जितना आप स्टॉक से कमा सकते हो, राइट। तो यहाँ पे कुछ ना कुछ आप अच्छा अच्छा स्टॉक के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा, जो एनालिस्ट तरह जो स्टॉक यहाँ पे प्रोवाइड कर रहे हैं एवरी डे, तो वो स्टॉक आपको पता लगेगा जी कौन सा स्टॉक के अंदर पोटेंशियल है। जो लोगों ने स्टूडेंट है, मतलब अभी अभी जस्ट जॉब लगा है, वो लोग का इंटरेस्ट है जो मैं सेकेंड सोर्स बनाऊंगा ट्रेडिंग से और दूसरा साइड से, तो ये वीडियो आपके लिए है, थोड़ा सा मदद हो जाएगा, थोड़ा सा हेल्प हो जाएगा। आपको सीखना बहुत ज़रूरी है, लेकिन किधर भी सीखो, कोई भी यूट्यूब से सीखो, एक साथ आपको नॉलेज गैदर बहुत करना जरूरी होता है। अलग अलग यूट्यूब से गैदर करना है जहाँ पे सीखने के लिए मिल रहा है। एक बार अगर सीख लेते हो, क्योंकि मेरे एक्सपीरियंस से अगर मैं बताऊँ, लेकिन सबका अलग अलग टेक्निक होता है ट्रेड को लेने के लिए, एग्जिट करने के लिए, प्रॉफिट बनाने के लिए, लेकिन अल्टीमेट जो गोल रहता है ना सभी का, वो प्रॉफिट कैसे करने का, ये प्रोसेस रहता है। लेकिन आपको सीखना बहुत ज़रूरी होता है, राइट। सो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूँगा, आगे बढ़ूँगा।
तो आज का जो मार्केट का क्या हालचाल था देखते हैं। बाजार आज जो माइनस पे क्लोज दिया, इसको थोड़ा कर लेते हैं, इंक का क्लोज मतलब सेलेक्ट कर लेते हैं। अच्छा देखो यहाँ पे देखो सेंसेक्स देखो 79,032.73 आज सेंसेक्स था, तो लगभग 210, 210 पॉइंट्स का माइनस पे क्लोज दिया, लगभग 0.26%। निफ्टी के बारे में बात करते हैं। अभी निफ्टी जो न्यू रिकॉर्ड आज बनाया था, हाई भी लगाया था, उसके बाद थोड़ा सा करेक्शन आया twenty four thousand one zero, okay, twenty four thousand one zero, one zero ten और twenty, twenty four thousand ten point six zero, okay, लगभग थर्टी थ्री, ज़्यादा कुछ माइनस पे नहीं गया। मैं कोशिश करता हूँ इसको देख। अच्छा और एक चीज़ मैं बता देता हूँ, bank nifty जो था ये भी माइनस में क्लोज दिया, लगभग zero point eight nine percent minus पे क्लोज दिया। अच्छा थोड़ा सा देख लेते हैं bank nifty और निफ्टी, थोड़ा सा देखेंगे क्या हालचाल हो रहा है। ओके, सबसे पहले bank nifty देख लेते हैं, क्योंकि bank nifty के अंदर ज़्यादा एफ एन ओ होता है और ट्रेडिंग वगैरह होता है। यहाँ पे देखो कंटिन्यूअसली bank nifty बूस्ट दिया, ये वन डे का कैंडल है, राइट, यहाँ पे बूस्ट दिया। उसके बाद देखो यहाँ पे दो दिन से थोड़ा सा पहला, आज से पहले जो डेट था, यहाँ पे देखो एक न्यू हाई लगाया था, उसके बाद थोड़ा सा रेड आया, सेलिंग प्रेशर आ गया। आज थोड़ा सा पॉजिटिव खुला था, उसके बाद थोड़ा सा धीरे धीरे करके थोड़ा सा सेलिंग प्रेशर आया। तो ये जो लेवल जो है ना, यहाँ पे देख पा रहे हैं, अगर मैं ये लेवल एक ड्रॉ करता हूँ जहाँ से आपको रेजिस्टेंस, जो जहाँ पे आपको सपोर्ट मिल जाएगा, यहाँ पे सपोर्ट ऊपर रहता है रेजिस्टेंस, ये सपोर्ट मिल जाता है फर्स्ट सपोर्ट। तो यहाँ पे कंसोलिडेशन हो सकता है अगर मार्केट के अंदर ज़्यादा पोटेंशियल है, क्योंकि बायर आजकल टाइम में बहुत ज़्यादा आ रहा है, रिटेल ट्रेडर इन्वेस्टमेंट बहुत ज़्यादा कर रहा है, तो यहाँ पे रुक सकता है। अगर नहीं रुका तो नेक्स्ट जो सपोर्ट है यहाँ पे हो सकता है, ये जो एरो चिन्ह है यहाँ पे दिखा रहा हूँ, नहीं तो इसी जोन तक आ सकता है। तो जो लोग सेलर है, सेलर यहाँ पे कमाना चाहता है तो यहाँ पे तैयारी रहेगा, जब ये चीज़ बेक हो जाता है यहाँ पे तो शार्प सेलिंग थोड़ा सा आ सकता है यहाँ तक, और नहीं तो एक न्यू यहाँ पे करेक्शन हो गया, कंसोलिडेशन होकर ऊपर जाएगा। अगर मार्केट के अंदर कंसोलिडेशन नहीं होता है, मार्केट के अंदर थोड़ा सा करेक्शन नहीं होता है, तो मार्केट के अंदर जो स्ट्रेंथ है, पोटेंशियल है, वो मार्केट, मार्केट के लिए सही नहीं रहता है, राइट। ये मेरा बात तो नहीं है, ये एनालिस्ट द्वारा प्रोवाइड किया जो इन्फॉर्मेशन है मैं आपको शेयर किया। निफ्टी के अंदर देखिए सेम कंडीशन है, कंटिन्यूअसली bank nifty तो उसके साथ नहीं दिया था, लेकिन निफ्टी के अंदर जो अलग अलग स्टॉक जैसे कि रिलायंस हो, हो गया, H D F C bank हो गया, इसके मदद से इस स्टॉक मतलब आजकल टाइम में FII DII का जो रिपोर्ट है, तो FII DII अगर आ, आ, मतलब इन्वेस्टमेंट जो भी है उन लोग के वजह से मार्केट मूवमेंट होता है, लेकिन रिटेल ट्रेडर इतना इन्वेस्ट कर रहा है, रिटेल मनी इतना आ रहा है मार्केट के अंदर, तो ये अकेला ही बूस्ट करते जा रहा है रिटेल ट्रेडर का वजह से। ओके, तो यहाँ पे देखो कंटिन्यूअसली फोर डेज ग्रीन दिया, उसके बाद अगर थोड़ा सा करेक्शन नहीं आएगा तो मार्केट के अंदर एक नेगेटिविटी, मतलब ये पोटेंशियल नहीं लगेगा, मार्केट के अंदर बूस्ट नहीं आएगा, क्योंकि ये जो पैटर्न बनेगा ना, ये पैटर्न के अंदर स्ट्रांगनेस नहीं दिखाई देगा। तो मार्केट थोड़ा सा करेक्शन होगा, फिर धीरे धीरे ऊपर जाएगा, तभी मार्केट के अंदर एक अच्छा खासा आप मुनाफा बना सकते हो। लेकिन मार्केट अगर ऊपर अगर आप यहाँ से बाई कर लिया तो यहाँ से थोड़ा क्रैश आता है, तो उसके बाद क्या होगा, आपको होल्ड करके रखना ही पड़ेगा। मार्केट कभी धीरे धीरे करके ऊपर जाएगा, होल्ड करना पड़ेगा। लेकिन सही तरीके से सही एंट्री आप कर सकते हो। मार्केट थोड़ा करेक्शन हुआ तभी आप इंटरेस्टिंग चीज़ बनेगा, तभी एंट्री कर लो। तो ये जो जोन है ना, मैंने ये जो जोन दिखा रहा हूँ, यहाँ पे मार्केट सपोर्ट ले सकता है, राइट।
तो आगे बढ़ते हैं मेन टॉपिक्स के ऊपर। तो यहाँ पे दूसरा जो चीज़ है, यहाँ पे निफ्टी आईटी जो है, यहाँ पे देखो थोड़ा सा मैं कलर चेंज कर लेता हूँ, वीडियो थोड़ी सी लंबी होगा क्योंकि आज आ, कल तो मार्केट बंद है इसलिए तो एक एक करके वीडियो बनाऊंगा धीरे धीरे करके। अगर आपके पास टाइम है तो आप कंटिन्यू करें, नहीं तो बाद में देखिएगा। ओके, निफ्टी बोल दिया माइनस पॉजिटिव में क्लोज दिया, ज़्यादा कुछ पॉजिटिव नहीं था। निफ्टी बैंक तो ऑलरेडी मैंने बता चुका हूँ। ओके, उसके बाद हम लोग देखेंगे top gainer टॉप लूजर आने से पहले एक चीज़ मैं बता देता हूँ, गोल्ड का अभी का जो रिपोर्ट चल रहा है, देखो गोल्ड पॉजिटिव में है लगभग जीरो पॉइंट टू थ्री परसेंट, तो वन सिक्स सेवन रुपीज़ का पॉजिटिव में गया गोल्ड, seventy one thousand seven hundred thirty nine point zero zero gold का प्राइस चल रहा है। अच्छा, U S D I N R का रिपोर्ट पर वन डॉलर पर वन डॉलर कितना आई एन आर है, eighty three point three eight rupees का। ओके, अभी का करंट प्राइस चल रहा है। तो उसके बाद हम लोग देखेंगे नीचे इंपॉर्टेंट जो स्टॉक बता देता हूँ, उसके बाद टॉप गेनर और टॉप लूजर के पास जाएंगे। ओके, तो कुछ स्विंग ट्रेडिंग के लिए यहाँ पे एनालिस्ट द्वारा प्रोवाइड किया गया। देखो stock recommended four hours ago activation हुआ, फोर आवर्स एगो के बाद Update हुआ ये स्टॉक। तो यहाँ पे थोड़ा क्लीन कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखो पहला नंबर जो स्टॉक है ई पी एल, यहाँ पर रिसर्च करके देखिएगा क्या कंडीशन है, क्योंकि जो ब्रोकरेज है यहाँ पे देख पा रहे हैं मोतीलाल ओसवाल फाइनेंस द्वारा प्रोवाइड किया गया। इसका करंट प्राइस चल रहा है one nine eight point zero five. तो आज का डेट में ये थोड़ा सा माइनस पे आया जीरो पॉइंट सिक्स टू परसेंट, लेकिन इसका टारगेट बताया two five zero target. Okay, next जो है स्टॉक स्टार हेल्थ, इसका करंट प्राइस चल रहा है यहाँ पे देखो five five eight point six five, आज का डेट में five point six eight percent positive में क्लोज दिया, टारगेट उन्होंने बताया सेवन थ्री जीरो। ओके, तो ये भी सेम ब्रोकरेज है मोतीलाल ओसवाल द्वारा प्रोवाइड किया गया। यहाँ पे नेक्स्ट जो स्टॉक है अल्ट्राटेक सीमेंट, आपको पता है अल्ट्राटेक सीमेंट और इंडियन सीमेंट क्या कॉम्बिनेशन बन रहा है, क्या न्यूज़ है, बहुत स्ट्रॉन्ग न्यूज़ है अल्ट्राटेक सीमेंट और सीमेंट का कंपनी से। तो यहाँ पे ये प्राइस चल रहा है eleven six six seven point nine zero, minus पे क्लोज दिया, लेकिन टारगेट उन्होंने बताया one three three zero. Same brokerage है। नीचे आते हैं आर आई एल, इसका जो करंट प्राइस चल रहा है three one three zero point eight zero, positive में क्लोज दिया two point two eight percent, target उन्होंने बताया three two seven five, Motilal Oswal finance द्वारा प्रोवाइड करते हैं, यहाँ पे रिकमेंडेड कर रहे हैं। गोदरेज प्रॉपर्टी अच्छा स्टॉक है, आप देख सकते हैं इसको three two zero seven nine zero, लगभग three point one three percent positive, target उन्होंने बताया three six zero. Okay, T T K pastries, आप सबको पता है पेस्ट्रीज जो कुकर वगैरह होता है, आ, ये सब प्रेशर कुकर होता है, ये इस सेम यही कंपनी है पेस्ट्रीज। तो इसका आ, जो इसका जो प्राइस है, करंट प्राइस है seven eight six point eight zero, तो पॉजिटिव में क्लोज दिया zero point two two percent, target बताया nine two zero, I C I C security द्वारा प्रोवाइड किया गया। और भी बहुत सारा स्टॉक है, मैंने कुछ स्टॉक बताया, लेकिन मेरा जो टेक्निक होता है ना थोड़ा सा अलग होता है। आ, तो मैं आप लोग को एक वीडियो में बताया था कौन सी प्रोसेस में मैं लेता हूँ, क्या टेक्निक रहता है, तो वही टेक्निक मैं लेता हूँ। लेकिन यहाँ पे जो इतना एनालिस्ट है, ये लोग बहुत सारा काफ़ी नॉलेज है गैदर करके आया, तो ये लोग रिकमेंडेड करता है। मेरे ख्याल से लगता है और भी ज़्यादा ये जो स्टॉक रिकमेंडेड कर रहे हैं ना, जब आप लोग फॉलो रखें, अगर अच्छा लगा तो आपको सही लगा तो आप चाहे तो इसके अंदर एंट्री कर सकता है, यानी कुछ ना कुछ तो पोटेंशियल उन लोग देख, देखने के लिए मिला, तो इसीलिए ये लोगों ने रिकमेंड किया, राइट। अभी हम लोग आते हैं top gainer and top loser, थोड़ा सा देख लेंगे, राइट। तो सबसे पहले इसको कर लेते हैं क्लिक। देखो Nifty50 मैंने सिलेक्ट कर दिया। यहाँ पे Nifty50 के अंदर top gainer top loser कौन था, यहाँ पे पहला नंबर जो टॉप, टॉप गेनर था doctor Reddy lab, O N G C two point six seven percent, R I L, S B I life, Tata Motors, Hero Motors Corp, Divi's lab one percent का अबाव, कोल इंडिया वन परसेंट का अबाव, एशियन पेंट आज भी अच्छा खासा एशियन पेंट मूवमेंट किया one point two six percent, Grasim India, Hindalco, Tata consumer, तमाम स्टॉक है पॉजिटिव में क्लोज दिया। मैंने थोड़ा स्क्रॉल करके नीचे दिखाने के लिए कोशिश करता हूँ या कि आपको थोड़ा सा पूरा पूरी देखने के लिए मिले। तो यहाँ पे देखो, यहाँ तक कंप्लीट हुआ था एशियन पेंट तक, तो यहाँ पे लास्ट आज दिया zero point zero seven percent, थोड़ा सा कम। अदानी एंटरटेनमेंट यहाँ पे देखो, अदानी एंटरप्राइज लास्ट तक, Sun Pharma, H D F C life, N T P C, काफ़ी सारा स्टॉक था, विप्रो भी पॉजिटिव में दिया, ओके। उसके बाद हम लोग देखेंगे टॉप लूजर कौन था, कौन था Nifty50 के अंदर टॉप लूजर सेलेक्ट कर लेते हैं। तो आज का जो टॉप लूजर था लगभग माइनस, ज़्यादा तो माइनस नहीं गया, minus two point five five percent. तो यहाँ पे और भी बहुत सारा डेटा है, देख सकते हैं वन वीक का रिटर्न क्या है, वन मंथ का रिटर्न क्या है और थ्री मंथ का रिटर्न यहाँ पे देख सकते हैं, जो अच्छा खासा स्टॉक है। इंडसइंड बैंक आज माइनस पे क्लोज दिया, भारतीय एयरटेल आज थोड़ा माइनस पे क्लोज दिया। उसके बाद यहाँ पे देखो वन मंथ का रिपोर्ट देखो फाइव परसेंट ग्रोथ किया और थ्री मंथ का रिटर्न देख सकते हैं seventeen point five four percent. तो यहाँ पे आप देख सक, देख के पता लगा सकते हैं क्या हो सकता है, हलचल क्या है। तो ICICI bank, Axis bank, ICICI bank, Kotak bank and Shriram finance, ये तमाम जो स्टॉक है। उसके बाद JSW steel minus, minus one point two four percent, माना माइनस ऊपर वन परसेंट का ऊपर, Maruti Suzuki, Bajaj finance, Eicher motor, Mahindra Mahindra, TCS, तमाम स्टॉक जो है माइनस पे क्लोज दिया। उसके बाद हम लोग देखेंगे आज Nifty50 तो हो गया, Nifty50 के अंदर bank nifty का भी स्टॉक होता है, लेकिन स्पेशली आपको बैंक सेक्टर के अंदर दिखाएंगे इसके अंदर top gainer top loser कौन था, क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंस होता है। बैंक जो सेक्टर है वो जानना बहुत ज़रूरी होता है, फाइनेंस सेक्टर के अंदर आ रहा है। तो यहाँ पे देखो टॉप लूजर जो है पहले सिलेक्टेड है, टॉप लूजर पहला नंबर जो स्टॉक है यहाँ पे थोड़ा सिलेक्ट कर लेता हूँ, उसके बाद आपको कोशिश करता हूँ बताने के लिए। तो पहला नंबर जो है इंडसइंड बैंक, तो minus two point five five percent. उसके बाद Axis bank minus one point eight four percent, ICICI bank one point six seven percent, bank of Baroda one point six zero percent, Kotak bank, H D F C bank, I D F C first bank, okay. तो उसके बाद हम लोग देखेंगे top gainer, आज का top gainer क्या था बैंकिंग सेक्टर के अंदर। पहला नंबर जो स्टॉक है यहाँ पे देख पा रहा है P N B bank, P N B Punjab national bank जो है, तो नियर अबाउट three point four one percent जिसके पास होल्डिंग है, बहुत अच्छा खासा प्रॉफिट यहाँ पे आ, आपको देखने के लिए मिलेगा।
तो यहाँ पे देखो सिक्स मंथ का रिटर्न है, काफ़ी अच्छा खासा मैं दिखाने का कोशिश करता हूँ, ये थोड़ा थोड़ा सा नीचे लेके जाते हैं। ओके तो यहाँ पे देखो पीएनबी बैंक जो थ्री मंथ का रिटर्न है बहुत कम है। उसके बाद अगर सिक्स मंथ का रिटर्न देखो ट्वेंटी नाइन पॉइंट, यहाँ पे थोड़ा करेक्शन हुआ, जो भी है सिक्स मंथ का रिटर्न यहाँ पे दिखाई नहीं दे रहा, थोड़ा मूव हो गया। एनीवे तो बंधन बैंक यहाँ पे देखो, बंधन बैंक अगर से थ्री मंथ का देखो यहाँ पे देख सकते हैं thirteen point two one percent return है। तो आज का जो आज का डेट में two one point seven four percent. A U small finance bank जो है zero point nine four percent. S B I, S B I आप पहले हफ्ते अगर देखा था तो प्राइस बहुत अच्छा खासा था, उसके बाद थोड़ा सा करेक्शन हुआ। ओके तो रिटर्न अगर देखें एस बी आई का रिटर्न यहाँ पे वन वीक का return one point five one percent, one month का return two point one four percent और थ्री मंथ का return twelve point eight four percent. Federal bank let's see देखते हैं, मैंने इसके ऊपर इन्वेस्ट करके रखा, पहले ही बता दिया तो कितना मंथ लगता है इसको कवर अप करने के लिए। अगर नीचे करेक्शन होता है तो मैं और भी कुछ स्टॉक बाई करूँगा और भी एवरेज करूँगा, ऐड करूँगा। ओके तो I hope you understand everything. तो इसी वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। Thanks for watching.